नमस्कार, jansatta में आपका स्वागत है। दिवाली से पहले ही राजधानी दिल्ली और आसपास के शहरों, जिसे कि हम एनसीआर के नाम से जानते हैं, हवा इस कदर जहरीली हो चुकी है कि सांस लेना भी दूभर हो गया है। ए क्यू आई खतरनाक स्तर पर पहुंच चुका है और हम सब के मोबाइल फ़ोन बार-बार संकेत कर रहे हैं कि जहां तक मुमकिन है घरों में बंद रहें, बाहर ना निकलें, क्योंकि बाहर हवा की जगह जहर फैला हुआ है। मगर क्या करें, मजबूरी है, घर से निकलना ही है, निकलना ज़रूरी है और इसीलिए राजधानी दिल्ली वाले बीमारी को न्योता देते हुए घरों से बाहर निकल रहे हैं।
आ, ये तो डेफिनेटली अगर डॉक्टर कहते हैं कि भाई नहीं करना चाहिए वो तो करना चाहिए, बट मेरा ओपिनियन ये है, मैं गुड एज का हूँ, कि exercise is a part of your life. Exercise रोज़ करनी चाहिए। अगर आप नहीं कर सकते बाहर तो इंडोर कर लो, बट करो ज़रूर।
ए क्यू आई का आलम यह है कि दिल्ली के आनंद विहार में साढ़े चार सौ का स्तर पार कर चुका था बुधवार सुबह ए क्यू आई का स्तर। वहीं दिल्ली से सटे नोएडा के सेक्टर वन में, जो कि नोएडा और दिल्ली को जोड़ने का काम करता है, वहां बुधवार सुबह ए क्यू आई तीन सौ सतहत्तर दर्ज किया गया। कमोबेश ऐसी ही हालत गाजियाबाद, फरीदाबाद और गुरुग्राम की भी है। राजधानी और आसपास के शहरों में हवा सांस लेने लायक नहीं बची है। आमतौर पर दिवाली के पटाखों पर इसका ठीकरा फोड़ा जाता था, मगर अभी दिवाली बहुत दूर है, दो तीन दिन बाद आनी है, मगर हवा इस कदर जहरीली हो चुकी है कि पूछिए ही मत। दिवाली के अगले दिन यानी तेरह तारीख से दिल्ली में ऑड इवन भी लग रहा है। देखने वाली बात यह होगी कि उसके बाद कुछ सुधार होता है या नहीं होता है। सुप्रीम कोर्ट बार बार कह रहा है कि पराली जलाना तुरंत बंद करवाएं सरकार, लेकिन इस पर राजनीति के सिवा सरकारें और कुछ नहीं कर रही हैं।
हरियाणा में किसानों को पराली काटने के लिए एक बेलर मशीन उपलब्ध नहीं है, पराली की बिक्री के कोई संसाधन नहीं है, पराली से कोई बेस इंडस्ट्री वहां पे नहीं लग पा रही है। सरकार सिर्फ जुर्माना लगा रही है। जुर्माना लगाना इसका तरीका नहीं है। जुर्माना लगाने से आ, ये चीजें रुकेगी नहीं जब तक उनको अल्टरनेटिव सोर्स नहीं दिया जाएगा।
इस बीच दिल्ली में स्कूलों को पहले ही बंद किया जा चुका था, पढ़ाई को ऑनलाइन मोड पर शिफ्ट किया जा चुका था। अब नोएडा और गाजियाबाद में भी नर्सरी से लेकर कक्षा नौ तक के स्कूलों को ऑनलाइन मोड पर शिफ्ट कर दिया गया है। यहाँ अब बच्चे स्कूल नहीं आएंगे, लेकिन टीचर और स्टाफ स्कूल आएंगे। दसवीं से लेकर बारहवीं तक की क्लासें ऑफलाइन मोड में चलेंगी, यानी कि स्कूल आना होगा बच्चों को। अब सवाल ये भी उठा रहे हैं अभिभावक कि क्या दसवीं से लेकर बारहवीं तक के बच्चों पर प्रदूषण का बुरा असर नहीं पड़ेगा?
बहरहाल सवाल बहुत से हैं, नाराज़गी बहुत सी है, मगर इन सब के बीच उपाय एक ही है कि जहां तक मुमकिन है दिल्ली और एन सी आर के लोग अपने घरों में रहें। अगर बाहर निकलना पड़ा तो एन नाइन्टी फाइव या अच्छे क्वालिटी का मास्क पहन कर निकलें। पूरी तरह से ना सही, कुछ हद तक तो बचाव हो ही जाएगा। आप अपना ध्यान रखें। Jansatta में आपको पल पल प्रदूषण की खबर मिलती रहेगी। धन्यवाद।